कि पास साल का बैन है PFI के फ्रेंटल ऑगनेशन की बैन है सिफ SDPI को छोड़के सारी जो संस्थाइं है PFI से जोड़ी दूरू उनके बैन लगा दिया लिया कि मैं एक स्टेटमेंन अग्रेजी में पर्देता हूं आपके साम में कि while I have always opposed PFI's extreme and radical approach I have always supported democratic approach this ban on PFI cannot be supported because actions of some individuals who commit crime does not mean that the organization itself should must be banned supreme court has also held that mere association with an organization is not enough to convict someone a draconian ban of this kind is dangerous as it is a ban on any muslim who wishes to speak his mind the way Indian electoral autarchy is approaching fascism every muslim youth will now be arrested with a PFI pamphlet under India's black law UAPA muslims have spent decades in prison before being acquitted by courts I have opposed UAPA and will always always oppose all the action under UAPA it runs of all the principles of liberty which is part of the basic structure of our of the Constitution we should remember that Congress amended Congress amended UAPA to make its stringent and when BJP amended the law to make it even more draconian and at that time the Congress supported it this case will follow the timeline of Kappan where any activist or journalist is randomly arrested and takes two years to even get bail how come PFI is banned but organized associated with convicts of Khaja Ajmeri bomb blast are not why has government not banned right-wing majority and organizations this is my statement on the on on this recent ban issue the mountain of evidence the mountain of evidence हिंदी में आपके लिए सुन लीजिए ताकि हिंदी में आपको आपको आसानी हो जाए हाँ यह जरूर सही है मैं आपकी खाविलेते बहुरा सा नहीं कर रहूं बट लेकिन आप अपकोस क्यूंग है ने वाइल सुनिए सुन लीजिए ना मैंने हमेशा पी एफ आई की जो यह राडिकल एक्स्ट्रीम अप्रोच है उसका हमेशा मैं अपोस किया हूं और करता रहूंगा चाहे कोई राडिकल एक्स्ट्रीम अप्रोच अडॉप करेगा मगर ये बैन इसलिए हम सपोर्ट नहीं कर सकते क्यूंके चंद इंडिवीजियल अगर कोई क्राइम करते हैं उस बिना पर अप आप और्गनाजेशन को बैन करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि मियर एसोसियेशन विट अन और्गनाजेशन इस नौट इनफ टू कन्विक समवन ये जो ड्रेकोनियन बैन जो लगाया गया है ये मुस्तगबिल के लिए डेंजरिस चीज है क्योंके आप ये कहना चाहेंगे कोई भी मुस्लमान अपनी दिल में जो बात है जहन में बात है और जिस तरीखे से हमारी इलेक्टरोल जमूरियत चल रही है वो फाशिजम के खरीब जा चुकी है तो अब कोई भी मुसल नौजवान मुसलमान अपनी बात को रखेगा तो आप एक पैंफलिट निकाल देंगे पीए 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 का और फिर वो जो काला खानून है यूए पीए का उसको इस्तेमाल करेंगे और इस यूए पीए के खानून में कई मुसलमान बरसों बरसों जेल में रहते हैं उसके बात कोट उनको बरी करता है मैं हमेशा यूए पीए को अपोस्ट किया हूँ और इसको अपोस्ट करता रहूंगा क्योंकि यूए पीए का खानून हमारे समविधान के प्रिंस्पल आफ लिबरिटी जो हमारे समविधान के बेसिक स्ट्रक्षर का हिस्था उसके खिलाब जाता है ये जो केस होगा इस तरह जो केस मुस्तक्बलें बुक होंगे नौजवान उसे बुक होंगे तो वो सेम सिद्ध कपन की टाइम लाइन को फालो करेगा और उनको दो साल तीन साल लगेंगे बेल मिलने के लिए हमारा सरकार से पूछना ये है कि खाजा अजमेरी रहमतुला अले की दरगा पर जो बॉम बलास्ट हुआ था जिसमें मेरे कॉंस्टेंसी का एक टोली चोकी हकीम पेड़ करहने वाला उसकी मौत हुई थी उसमें दो लोगों को कन्विक किया गया कॉर्ट ने वो कौन सी ओगनाईशन तालुक उनका बताईए कॉर्ट का जज्ज्मेंट कहे रहा है और उस ओगनाईशन को तो आप बैंड नहीं करेंगे तो इसलिए ये हमारा इस पर ये कहना है अब मैं सवालात नहीं लूँगा ये पार्टी का आप चाह रहे थे के पार्टी का इसमें स्टैंड क्या है ये आपके सामें में खुल के रखाऊंगा राइडिकलाइशन हो एक्स्ट्रीमिजम हो हम उसका पोस्ट करते आए हैं चाह पुछ पॉलिटिकल पार्टी में ये मूला है कि आरे से पर जो जो राइट विंग हो मिडिल विंग हो सेंटर विंग हो कोई विंग हो जो भी radicalization और extremism की तरफ किसी को लेकर जाता है उसको oppose करनी की जरुरूत है और अगर आप यह कह रहे हैं कि radicalization सिफ एक तरफ हो रहा है नहीं radicalization हर तरफ हो रहा है I I II III I would apologize to you I have decided to read a statement in my statement I have mentioned the conviction of those people who had bombed Khaja Ajmeri Dargah. The world knows to which organization those two people belong to, the convicted people. There is a conviction. And the court has given the conviction. अप उसका क्या के उस्का का राउरस, उसके फीरा राउरस के साइड. अप लोग देखके बूलओ involves poetry कोट कोट ने कही है और और वह सी में बहुत से है, जिसमर में नहीं हो अब ये देखिए शैबाज अंसारी मंदार जहरकंड के बच्चे को उसको लिंचिंग हो गई अब ये रैडिकलाइस कौन कर रहा है इन लोगों को ये बताईए ना यही तो मेरा सवाल है इनको रैडिकलाइस कौन कर रहा है कि वो शैबाज अंसारी उसके ये जो जानकार है ये लोग जो जो एक्यूज एक्यूज है ये रैडिकलाइस्चन देश को बरबाद कर रहा है क्या शेवाज को इंसाफ मिलेगा या फिर बीजेपी इन लोगों को भी जो एक्यूज जे उनको फिर फूल माला पिना देगी तो जारकंड की सरकार भी जम्मेदारी है कि इस पर सक्ट एक्शन ले और ओर पीडित परिवार से कोई मंतरी जाकर मिले उनको यकीन दिलाए कि इन से इनसाफ होगा और उनकी मदद करना में वह यह रादिकलाज़ेशन है यह शहवाज अंसारी की मौत उसका खतल लिंचिंग यह रादिकलाज़ेशन है एक्स्ट्रीमिजम है यह धरम संसरत में क्या क्या नहीं बोला गया यह सब राडिकलिजिशन हो रहा है हाँ तो आपको पूलिस आपको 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 आप तमाम ने हमारे मेलेस का स्टेटमेंट आपने क्यारी किया मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ वो उसी वक्त गए उसका कंडेम किये उन लोगों को इंस्ट्रुमेंट थे हमारे मेले वो जो हरकत गंदी हरकत किये उनको एरेस्बी करवाए पूलिस का स्टेटमेंट भी है पूलिस को भी आक्शन लना चाहिए लीप जाना चाहिए क कि किस थाए नैंक